जै मातादी दोस्तो इसार इस लर्णिंग में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि सपने में जूते चपल देखने का या नया जूते देखने का क्या मतलब होता है तो चलिए सुरू करते हैं अगर आप अपने को देखते हैं तो ट्रिमस्टलॉजी और स्वपने शास्त्री के नुसार या एक अच्छा संकेत माना गया है यदि आप सपने में जूता पहनते हुए खुद को देखते हैं तो यह सपना इस बात की और इसारा करता है कि आने वाले दिनों में आपके कारी में आने वाली बाधाय जो भी है वो सभी दूर होने वाली है यह सपना आपको चिंता मुक्त कर सकता है और साथ ही कारी में जल से जल सा पतला प्राप्त होगी इस बात की और हिसारा करता है दोस्तों इसलिए सपने में जूता चपल पहनना बहुत ही सुप माना कया है इसके अलावा दोस्तों शुपन शास्त्रिक अनुसार अगर आप सपने में जूते चोरी होना या चपल चोरी होना या गुम होना देखते हैं तो यह भी एक सुबसंकेत की ओर निशानी माना गया है यह सपना हमें यह सुचित करता है कि आपके जीवन से सारे नकारात्मक चीजे जो है वो दूर होने वाली है आपके जीवन में साकारात्मक उर्जा प्राप्त होने वाली है जिसके चलते आपके हाथों से सभी कारे सही होने लगेंगे आपके अधूरे सपने पूरे होने की और ये इशारा करता है इसलिए सपने में जूता चपल चोरी होना भी सुपसंकेत की और ही इसारा करता है दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा आप लाइक से और सब्सक्राइब चरूर कीजिए और फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जै माता दे